भाइयों बहनों, आप मुझे बताइए, आपने देश आजाद हुआ उस समय के जो आपके।
दोस्तों, आपने अक्सर कई बार सुना है कि पुराने नोट और सिक्कों की कीमत काफ़ी बढ़ चुकी है और आपको लाखों रुपए मिलने वाले। तो दोस्तों, अभी तक आपने नोट और सिक्के सेल किए हैं या नहीं किए, ये तो मुझे पता है नहीं, लेकिन दोस्तों ये मुझे ज़रूर पता है कि आप काफ़ी महीनों से पुराने नोट और सिक्के को बेचने के लिए इंतज़ार ज़रूर कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप भी अगर नोट सिक्कों को जल्दी बेचना चाहते हैं, उसके बदले में आप अगर लाखों रुपए कमाना चाहते हैं, तो दोस्तों आज से पहले आपने यूट्यूब पर कई वीडियो देखा होगा, आपने नहीं भी देखा होगा, वो मैं आपको नहीं बोलता, लेकिन आपके पास अगर पुराने नोट और सिक्के हैं जो rare currency में आते हैं, जो यूएनसी कंडीशन के नोट और सिक्के होते हैं, उसका जो एग्जीबिशन लगता है वो कहाँ पर लगता है और उसकी कितनी कीमत है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप सेल करना है तो आप करिए, अगर नहीं करना है तो आप मत करिए। लेकिन दोस्तों, आपको अगर नोट सिक्के हकीकत में सेल करना है तो दोस्तों आप इस वीडियो पे बने रहना। इस वीडियो के माध्यम से आपके पास जितने भी नोट और सिक्के हैं वो सेल हो जाएंगे। तो दोस्तों, नोट और सिक्कों की भारत में अलग-अलग समय पर, अलग-अलग टाइम पर, अलग-अलग शहरों में और दोस्तों अलग-अलग ला-, राज्यों के अंदर नोट सिक्कों का एग्जीबिशन लगता रहता है। नोट सिक्कों की प्रदर्शनी भी लगती है। साथ ही दोस्तों कभी-कभी ऐसा भी होता है कि साल में दो से तीन बार नोट और सिक्कों का मेला भी लगता है। उस मेले में भी नोट और सिक्के खरीदे जाते हैं। काफ़ी ऐसे लोग हैं जो नोट और सिक्कों को बेचते हैं, उसके बदले में अच्छे पैसे कमा लेते हैं। तो दोस्तों, आप अगर नोट और सिक्कों को बेचना चाहते हैं, प्रदर्शनी में सेल करना चाहते हैं, या दोस्तों एग्जीबिशन में सेल करना चाहते हैं, या दोस्तों जो नोट और सिक्कों का old coin museum होता है वहां पर भी नोट सिक्के खरीदे जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको जो नोट और सिक्के बताऊंगा वो नोट और सिक्के हैं तो दोस्तों वो प्रदर्शनी में खरीदे जाएंगे, जिसकी प्रदर्शनी अभी दिल्ली के अंदर लगी हुई है। आप दिल्ली के रहने वाले हैं तो दिल्ली वासियों के लिए अच्छी खुशखबरी है। तो दोस्तों आप नोट और सिक्कों को बेचें और लाखों रुपए कमावें, लेकिन दोस्तों फर्जी बायरों से आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि अभी ऐसे कई जो फर्जी बायर है वो भी घूम रहे हैं, लोगों के साथ फ्रॉड भी कर रहे हैं। आप नोट और सिक्कों को हकीकत में सेल करना है तो प्रदर्शनी में सेल करें, अच्छी कीमत भी मिलेगी और आपका नोट और सिक्का भी बिक जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बताए गए वही नोट और सिक्के बिकेंगे और जो कीमत बताऊंगा वही कीमत आपको मिलेगी। अगर आप प्रदर्शनी से संपर्क करना चाहते हैं कि प्रदर्शनी कहां पर लगी है, अगर आप प्रदर्शनी के अंदर नहीं जाना चाहते हैं, आप घर बैठे भी सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों सेल तो नहीं होगा, लेकिन आपके जो पास सिक्का है उसकी आप प्राइस ज़रूर पता कर सकते हैं। आप उनको फ़ोटो भेज सकते हैं व्हाट्सएप पर, आपको रिप्लाई हाथों हाथ मिल जाएगी। तो दोस्तों काफ़ी ऐसे अलग अलग तरीके हैं जिसके माध्यम से नोट सिक्के खरीदे जाते हैं, बेचे भी जाते हैं। ऐसे कई जो old coin जो एग्जीबिशन होता है उसके अंदर भी काफ़ी ऐसी सुविधा है जिसके माध्यम से ग्राहक आसानी से नोट सिक्कों को सेल कर सकता है और उसके बदले में अच्छे पैसे कमा सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको जो नोट और सिक्के बताऊंगा वही आपको फ़ोटो भेजना है और वही आपको कीमत मिलेगी। अगर आपके पास और नोट और सिक्के हैं तो दोस्तों जैसे डिमांड आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे, आप सेल कर देना। लेकिन दोस्तों आप सोच रहे हैं कि हमारे पास ज़्यादा नोट सिक्के हैं, आप दूसरे नोट सिक्के भेजेंगे तो आपके नहीं बिकेंगे। जो मैं आपको बताऊंगा वही नोट सिक्के बिकने वाले हैं।
दोस्तों अपन अब सबसे पहले इस सिक्के की बात करेंगे जो आप आधा रुपया देख सकते हैं। इस सिक्के की काफ़ी कीमत है। ये जॉर्ज किंग वाला फोटो वाला सिक्का है जो आप देख सकते हैं। ये सेम ही सिक्का है जो आप देख सकते हैं। ये जो उन्नीस सौ सैंतालीस का है और ये उन्नीस सौ छियालीस का है, लेकिन सेम ही सिक्का है, जॉर्ज किंग की तस्वीर होगी। मैं अब आपको जॉर्ज किंग वाले फोटो वाले सिक्के की बात कर लेता हूँ जो आप देख सकते हैं जॉर्ज किंग लिखा हुआ है जो आप देख सकते हैं। ये एक अंग्रेज कालीन सिक्का है जो आप देख सकते हैं। इसके ऊपर मिंट मार्क लगा हुआ जो डॉट मिंट का आ रहा है, जिसके ऊपर आप देखो ये शेर की तस्वीर है, आधा रुपया लिखा हुआ है जो आप देख सकते हैं, इंडिया लिखा है। उन्नीस सौ छियालीस में ये डॉट मिंट में छापा हुआ सिक्का है। आपके पास अगर कोई भी तस्वीर वाला सिक्का है इस टाइप का अंग्रेज कालीन, तो आपको 10 लाख रुपए एक सिक्के के बदले कीमत मिलेगी। ये सेम सिक्का है जो अंग्रेज कालीन है, तो आपको 12 लाख रुपए एक कॉइन की कीमत है। ये मैं आपको रियल प्राइस बता रहा हूँ। आप प्रदर्शनी में आकर सेल करोगे तभी आपको इतनी कीमत मिलेगी। हो सकता है कि आप अगर कहीं रे-, रियल बायर से संपर्क करोगे तभी आपके बिकेंगे। अगर आप नकल बायर को बेचोगे तो आपको इतनी कीमत नहीं मिल सकती। अगले सिक्का जो आप देख सकते हैं ये उन्नीस सौ सैंतालीस का है, जो आप देख सकते हैं डॉट मिंट का सिक्का है। यहाँ पर आधा रुपया लिखा हुआ है। ये भी काफ़ी महंगा सिक्का है। इस सिक्के के बदले कीमत आपको मिल सकती है साढ़े नौ लाख रुपए, क्योंकि ये एक साल बाद में इस सिक्के की छपाई हुई थी। ये उन्नीस सौ छियालीस उन्नीस सौ सैंतालीस का सिक्का है। दोस्तों आपके पास अगर इस टाइप का सिक्का जो आप देख सकते हैं उन्नीस सौ ये तेरह में सिक्का छापा गया था, जो सिक्का देख सकते हैं ये प्योर सो, सोने से बना हुआ सिक्का है, जिसके ऊपर आप देखोगे एक घोड़े की तस्वीर है, क्रांतिकारी की तस्वीर बनी हुई है। आपके पास अगर ये सिक्का है तो दोस्तों इस सिक्के के बदले कीमत आपको 25 लाख रुपए मिल सकती है। सेम ये सिक्का होना चाहिए, उन्नीस सौ अठारह सा किसी भी सन का सिक्का होगा चलेगा, हम आपको इतनी कीमत दिला सकते हैं। तो दोस्तों अगला सिक्का है जो जॉर्ज किंग वाला, आपके पास अगर इस टाइप का सिक्का जो आप देख सकते हैं ये जॉर्ज किंग वाला सिक्का है। जॉर्ज किंग की तस्वीर की बात करें, काफ़ी अलग-अलग डिजाइन में इनके सिक्के हैं, अलग-अलग आपको प्राइस भी मिलेगी। जो ये आप सिक्का देख सकते हैं इस टाइप का अगर आपके पास सिक्का है जो बाहरी डिजाइन ऐसी है, जॉर्ज किंग की तस्वीर बनी हुई है जो आप देख सकते हैं, अलग-अलग तस्वीर है। ये सिक्का आपको पंद्रह लाख रुपए दिला सकता है। दोस्तों पंद्रह लाख रुपए, मैं आपको ये रियल प्राइस बता रहा हूँ। आपके पास अगर ऐसा सिक्का है तो आप सेल कर दीजिए। जो आप देख सकते हैं ये दूसरी टाइप सिक्का इस टाइप है, जो आप देख सकते हैं एक आना लिखा हुआ है, जो आप देख सकते हैं एक आना लिखा है, जो उन्नीस सौ सैंतालीस में ये सिक्का छापा गया था। जो आप देख सकते हैं अंदर की डिजाइन ऐसी बनी हुई है। ये काफ़ी महंगा सिक्का है और 25 लाख रुपए ये एक सिक्का आपको दिला सकता है। वो भी आप प्रदर्शनी में सेल करेंगे और रियल बायर से संपर्क करेंगे तभी आपको इतनी कीमत मिलेगी। अगले सिक्के की बात करेंगे जो दो एक दो आने वाला सिक्का देख सकते हैं, ये दो आने का सिक्का है, उन्नीस सौ छियालीस में छापा हुआ सिक्का है, जो डॉट मिंट में जो इंडिया लिखा हुआ है और अंदर की डिजाइन आप देख सकते हैं, ऐसे इसमें डिजाइन बनी हुई है। इसमें ये कॉपर निकल से बना हुआ सिक्का है। आपके पास कॉपर निकल से बने हुए सिक्के हैं, इस टाइप के जो सिक्के देख सकते हैं, ये काफ़ी महंगे सिक्के हैं और ये लाखों रुपए आपको दिला सकते हैं। और कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने ये सिक्के सेल किए हैं, आप भी इनको सेल कर सकते हैं। जो आप ये सिक्का देख सकते हैं, जो बैल वाला, ये कीमत है जो उन्नीस सौ चौपन में सिक्का छापा गया था, एक बैल की तस्वीर है, ये दो आने का सिक्का है, ये आपको दिला सकता है साढ़े पाँच लाख रुपए। दोस्तों मैं आपको ये रियल प्राइस बता रहा हूँ। अब मैं आपको सबसे महंगे महंगे सिक्के बताए थे, अब मैं आपको कुछ ऐसे सिक्के बता दूं जो लाखों रुपए दिला सकते हैं, लेकिन कई लाख रुपए आपको नहीं दिला सकते। काफ़ी अच्छी आपको कीमत मिल सकती है। अब आप मुझको बताना वाला ये ए, एक बट्टा चार वाला सिक्का देख सकते हैं जो उन्नीस सौ पचपन में छापा हुआ था, जो आप देख सकते हैं दो गांव की बाली है, चार आना लिखा हुआ आप देख सकते हैं। और दूसरी साइड आप अशोक स्तंभ का फोटो है जो आप देख सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ जो आप देख सकते हैं। ये सेम सिक्का है जो स्टार मिंट मार्क का सिक्का होना चाहिए दोस्तों। तो आपको इस सिक्के के बदले कीमत दो लाख सत्तर हज़ार रुपये मिलेगी। आपके पास अगर ये सिक्का है तो आप सेल कर दीजिए। अब बात है एक रुपये के सिक्के की, जो आप देख सकते हैं दो गांव की बाली है, एक रुपया लिखा है, एक रुपया अंकों में दिया हुआ है, जो आप देख सकते हैं उन्नीस सौ पचास में छापा हुआ सिक्का है, जो डॉट मिंट का सिक्का है, जो आप देख सकते हैं स्टार लगा हुआ है। दूसरी साइड अशोक स्तंभ का फोटो है। ये सिक्का आपको साढ़े चार लाख रुपए दिला सकता है। सेम ये सिक्का होना चाहिए तभी आपको इतनी कीमत मिल सकती है। आपके पास जितने भी सिक्के हैं आप सेल कर दीजिए। अब मैं आपको बताने वाला ये सिक्का एक रुपये का है, जो दो गांव की बाली है, रुपये लिखा हुआ है। उन्नीस सौ बासठ में छापा हुआ सिक्का है, जो आप देख सकते हैं कलकत्ता मिंट में इस सिक्के की छपाई हुई थी, जो आप देख सकते हैं अशोक स्तंभ का फोटो है, इंडिया लिखा है और भारत लिखा है। अंदर की डिजाइन ऐसी बनी हुई है। ये काफ़ी महंगा सिक्का है क्योंकि कलकत्ता मिंट के सिक्कों की सफाई बहुत ही कम संख्या में हुई थी, इसीलिए दोस्तों ये सिक्के काफ़ी महंगे हैं और हमारे एग्जीबिशन में ये सिक्का खरीदा जाता है। साथ ही जो प्रदर्शनी लगती है वहाँ पर भी खरीदा जाता है। इस सिक्के के बदले कीमत आपको मिल सकती है दोस्तों साढ़े सात लाख रुपए। अगर आप प्रदर्शनी में सेल करना चाहते हैं तो भी सेल कर सकते हैं, अगर आप हमारे से बात करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, आपको सिंपली उस लिंक के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद में आप देख सकते हैं आपके सामने ऐसी एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। इसको आपको सिंपली यहां से इंस्टॉल कर देना होगा, क्योंकि दोस्तों इसी एप्लीकेशन के थ्रू आपके नंबर हमारे तक पहुंचेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद में इसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद में आपको इसे एग्री एंड कंटिन्यू करके यहाँ पर नीचे मी का जो सेक्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर फोन नंबर डालने का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करके अपने फोन नंबर डाल देने हैं और फोन नंबर डालते ही आपके फोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डाल देना है। इतना डालते ही आपके जो नंबर है वो यहाँ पर सेव भी हो जाएंगे और साथ ही में हमें मिल जाएंगे। हम सात से आठ दिनों के भीतर आपसे कॉन्टेक्ट करके आपके सारे नोट और सिक्कों की डिटेल लेके बिकवा देंगे और आपके बैंक खाते में पैसे भिजवा देंगे।